तो हलो बेव लड़ार एंड वरकम तो माई चैनल वीबी एक्स्ट्रीमर तो आज के विडियो होने वाले हैं बेव लेड़ सीजन 5 मेगा फॉर्ण एपिसोड 3 जैना सब्सक्राइब एपिसोड 3 आ चुकी है अगर आपने एपिसोड 1 और एपिसोड 2 देखा है आपको यह वाल और शुरू हो चुका है बेव लेड़ का एपिसोड 3 जी है बेव लेड़ मेगा फॉर्स का एपिसोड 3 तो जैसा कि सब अपने पने रास्ते जाने के बार के लिए रांस में एनांस्मेंट हो गया था कि कौन किस ग्रूप में लड़ेगा जिसके बार टाइसन सोचता है कि बॉल और क्योया जैसे ब्लेडर कैसे होंगे उनके साथ लरने में कितना कैसा लगेगा फिर रे कहता है कि ताइसन हम दोनों ही एक ही ग्रूप में है क्या पता हम दोनों का भी मैच एड़ हो जाए फिर ताइसन कहता है हाँ दोस्त हम दोनों और फिस रे कहता है बिल्कुल ऐसा ही कहकर प्रेस्टिक शुरू करते में रे और साइटन केली मैक्स के साथ मैक्स के पैपरों पर तुना काम कर रहे हैं काई का कुछ पता नहीं कि वो अकेवा ही रहना पसंद करता है दाइची थोड़ा परिशान है हिलरी ये देखता है मिलें हिलरी देखती है कि डाइची बहुत ही परिशान है फिर दाइची को पूछ की ने क्या हुआ दाइची तुमने ऐसे क्यूफ वैसा हुआ है तुम बहुत देविसे यहाई बैठे हुए हों सब प्रेक्सिस के लिए है तुम भी उनके साथ जाओ पर दाशी कहता है कि नहीं वहाँ तूर्णमिंग के लिए बहुत खबराहट हो रही है जब क्यों हिलरी कुछते हैं कि दाशी कहता है कि हम गुप दीवे हैं जिसमें बुखलीन, प्रीं, रागों सब्स्राइब हैं हमारे जितने नाम होगे हैं और रिको यह सुनकर थोड़ा बुरा लगता है पर फिर भी हिलरी नाशी को हिम्मत देती है कि तुम चिंता मत करो अपना बहत देना हावने यह जितने से फ़र्ट में भरता बस अपने परफॉर्मेंस में ठ्यान दो फिर दाइची ये बात सुनकर बहुत ही खुश हो जाता है और हिलरी को शुक्रिया कहकर रे मैक्स और ताइसन को कहता है कि हमें भी शामिल कर लो तुम लोगों के सार और फिर वाकिस कहते हैं क और फिर वो देखता है कि कौन बेव डेडिंग कर रहा है कि और उसके बार कर देखता है कि गृरूपलीन बेव डेडिंग की प्रैक्सिण कर रहा है फिर ये देञ लिद लुन शॉक हो जाता है उसके वास क्या हुआ आप लोगों को एपिसोड 4 में पता चल जाएगा तो एपिसोड कैसे लगी लाइक जरू दरना कोमेंट सेक्षिन में बताना कि आपको एपिसोड कैसे लगी चैनल पर नहीं हो चैनल को सब्सक्राइब कर दो इस वीडियो को आपके दोस्ते को साथ शेयर करतो चाहती पूरा जर्दी आजाए साथ ही आपको काई और गुद्ली की मैश में क्या हुआ यह सब कुछ पता चल जाए तो इन चुदा की जए पिसोड़ का तो अभी के लिए इतना ही कहूंगा चक कर दे काका